हे गाइज, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ सब बढ़िया होंगे। तो गाइज आज का ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि ये वीडियो आप लोग के ही रिक्वेस्ट पे बनाए हैं और इस वीडियो में मैं अपने painting course का प्रैक्टिकल फाइल दिखाने वाली हूँ। उम्मीद ही नहीं, पूरा विश्वास है कि आप लोग को ये वीडियो बहुत ही पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक अवश्य कर दीजिएगा और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दबा दीजिए बेल आइकन और बन जाइए मेरे इस प्यारे से ज्ञान लोक फैमिली का एक प्यारा सा सदस्य। तो चलिए अब देखते हैं आखिर इस फाइल के अंदर है क्या। तो ये इस फाइल का फर्स्ट पेज है और इस पेज में है कलर चार्ट। यदि आपको कलर बनाने का तरीका पता है, यानी कि आप यदि दो या तीन कलर मिक्स करके एक नया कलर बना सकते हैं, तो आपके पास यदि कुछ बेसिक कलर्स हो तो दुनिया के सारे कलर्स बना सकते हैं। तो चलिए अगले पेज में देखते हैं क्या है। ये देखिए, ये डायरेक्ट कलर किया गया है इस design में, यानी कि डायरेक्ट कलर किया गया है। जब हम स्टार्टिंग में हमको painting करने नहीं आता है बिल्कुल, तो इस तरीके का design हम बनाते हैं। जैसे जैसे आप फाइल के अंत में जाइएगा आपको एक से बढ़कर एक design देखने को मिलेगा। सो वीडियो को अंत तक बने रहिए। ये बटरफ्लाई है, इसमें भी डायरेक्ट paint किया गया है और यहाँ पे दो कलर का सेट दिया गया है। आप इस design को देख सकते हैं। ये देखिए, ये है वेट सेट, यानी यहाँ भी दो कलर का यूज किया गया है, फूल में दो कलर और पत्ती में भी दो कलर। लेकिन यहाँ क्या किया गया है कि दोनों कलर को सूखने से पहले ही मिक्स कर दिया गया है, तो ऐसा लुक आया है। और ये है डबल शेड, इसमें फूल या पत्ती में पहले लाइट कलर से फिल किया गया है, फिर उसके ऊपर डार्क कलर से शेड दिया गया है। तो फ्रेंड्स आप भी इस प्रकार का फाइल बना सकते हैं यदि आप painting करते हैं तो, क्योंकि जब हम लंबे समय तक painting नहीं करते हैं तो बहुत कुछ भूल जाते हैं। जब इस फाइल को देखते हैं तो फिर से वो रिकॉल हो जाता है। सो आप भी बना सकते हैं इस प्रकार का फाइल। यदि आप लोग सोच रहे होंगे कितने छोटे-छोटे design बनाएंगे कहाँ, तो ये बस नमूना के लिए बनाया गया है। इस तरीके से हम बड़े-बड़े डिज़ाइंस को भी बना सकते हैं। ये देखिए कितना प्यारा design है। ये रोज़ है, इसमें स्ट्रोक दिया गया है। जो भी हम स्ट्रोक देकर design बनाते हैं ना, उसमें फ़ायदा ये होता है कि इसमें paint बहुत ही कम लगता है। और जो आप बोलते हैं ना कि painting करने के बाद जो कपड़ा है वो काफ़ी हार्ड हो गया है, सख्त हो गया है, तो ये समस्या इस तरीके से design बनाने में कभी नहीं आती है। कपड़ा बिल्कुल सॉफ्ट रहता है और काफ़ी खूबसूरत दिखता भी है। इस तरीके से यदि आप design बनाते हैं तो समय भी काफ़ी कम लगता है। सो मुझे तो ये design बहुत ही पसंद है। मैं इस तरीके से हमेशा आप कुछ ना कुछ बनाती रहती हूँ। ये देखिए, ये जो design है, इसका जो कलर है वो डायरेक्ट हम खरीदे नहीं थे, उस कलर को बनाए थे, उसके बाद इस design को बनाए थे, यानी कलर को मिक्स करके एक नया कलर तैयार किए थे। ये येलो कलर है, आपको पता होगा। देखिए कितना प्यारा दिख रहा है, बिल्कुल रियल लग रहा है ना। ये देखिए यहाँ पे तीन फ्लावर है और तीनों का जो कलर है वो डिफरेंट है, यानी कि हम किसी design में अलग-अलग कलर का यूज करके उसे एक प्यारा सा लुक दे सकते हैं। ये देखिए ये कोकोनट ट्री है और शाम के समय जो दृश्य दिखता है ना, बस वही दृश्य यहाँ पे बनाया गया है। बहुत ही प्यारा सा है। यदि आप चाहें तो इसका अपने घर में फ्रेम बनाकर लगा सकते हैं, काफ़ी प्यारा दिखता है ये, इसका बोर्ड बना सकते हैं। और ये सनफ्लावर है, देखिए कितना प्यारा दिख रहा है। इसका वीडियो हम अपने चैनल पर अपलोड किए हैं, हाँ दोनों का अपलोड किए हैं। दोनों जो design ये दिख रहा है, दोनों design का जो बनाने का तरीका है वो शेयर किए हैं। आप चाहें तो हमारे चैनल पे इसका वीडियो अपलोडेड है, वहाँ से आप देख सकते हैं, सीख सकते हैं और ख़ुद बना सकते हैं। चलिए अगले पेज में देखते हैं क्या है। ये देखिए ये ट्यूलिप है और ये लोटस है, ये भी प्यारा दिख रहा है ना। ये जो लोटस है इसमें डबल शेड का यूज किया गया है और जो ट्यूलिप है उसमें आउटलाइन के साथ कलर मिक्स किया गया है। और ये सदाबहार है, आप लोग भी देखे होंगे ये फ्लावर, इसमें हमेशा फूल लगा होता है और बहुत सारा फूल लगा होता है, बहुत प्यारा दिखता है। ये देखिए ये हमारे यहाँ इसको अड़हुल का फूल बोला जाता है। इसके फ्लावर को बनाने में तीन कलर का यूज किया गया है, रेड, येलो और ब्लैक कलर। इसके लीफ में दो कलर का यूज किया गया है, एक ग्रीन और दूसरा वाइट कलर। चलिए नेक्स्ट design देखते हैं। ये देखिए ये गार्डन लिली है, देखिए कितना खूबसूरत दिख रहा है। इसे बनाने का तरीका यदि आप जानना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे ऑलरेडी एक वीडियो अपलोडेड है। जब इस design को हम बनाए थे तो उसका वीडियो भी अपलोड किए थे, तो आप वहां से जाकर इसका तरीका देख सकते हैं। और इस design को, ये रोज़ का design है, इसको भी हम rumal पे बनाए थे और इसका भी जो वीडियो है अपलोड किए हैं, आप वहां से देख सकते हैं। ये जो रोज़ है ये येलो कलर से बना है, येलो और रेड कलर मिक्स करके बनाया गया है, तो ये भी काफ़ी खूबसूरत दिख रहा है। ये स्प्रे paint है, इसका भी वीडियो मेरे चैनल पर अपलोडेड है, आप वहाँ से इस वीडियो को देख सकते हैं और बनाने का तरीका सीख सकते हैं, जान सकते हैं। ये स्टेंसिल paint है, यदि आपको painting नहीं आता है फिर भी आप इस तरीके से painting बना सकते हैं, design बना सकते हैं। ये बहुत ही आसान होता है बनाना। इसका वीडियो यदि आप चाहेंगे तो अपलोड हम कर देंगे, काफ़ी आसान होता है ये।
और ये है इम्बोस painting, इसे पॉफी painting भी कहा जाता है। इसका वीडियो मेरे चैनल पे ऑलरेडी अपलोडेड है, आप देख सकते हैं और सीख सकते हैं। ये देखिए, ये भी गुलहर का ही फूल है। तो ये जो बनाने का तरीका है जो हम लोग पहले देखे उससे काफ़ी डिफरेंट है। यहाँ बैकग्राउंड के साथ बनाया गया है और इसका जो फ्लावर है वो भी अलग तरीके से बनाया गया है। और ये देखिए, ये जो है लैंडस्केप है, इसको हम एक बुक से देखकर बनाए थे। बहुत ही प्यारा design बना था, काफ़ी खूबसूरत दिख रहा था, तो सोचे कि चलो इसको भी लगा देते हैं फाइल में। ये रेगिस्तान का सीन है, ये औरतें पानी लेकर जा रही हैं। चलिए नेक्स्ट पेज में देखते हैं क्या है। ये जो बर्ड है, इसका भी वीडियो अपलोड किए हैं, आप वहाँ से देख सकते हैं कि इसे कैसे बनाया गया है। और ये dice paint, friends dice paint जो होता है मुझे बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि ये जो paint है कपड़े से कभी नहीं निकलता है, इसका कलर भी थोड़ा सा लाइट नहीं होता है। और इसका सबसे बड़ा जो बेनिफिट होता है ना वो ये होता है कि इसका design आप चाहे सेट देकर बनाइए या स्ट्रोक देकर बनाइए, ये हमेशा सॉफ्ट ही रहता है, ये कपड़े को टाइट नहीं करता है, बिल्कुल टाइट नहीं करता है, ये बिल्कुल सॉफ्ट होता है। तो यदि आप चाहते हैं कि कपड़े में सॉफ्टनेस बना रहे तो आप डाइस paint का यूज कीजिए। बहुत जल्द हम अपने चैनल पे डाइस paint का एक वीडियो अपलोड करने वाले हैं, जिसमें इस paint के बारे में सब कुछ बताएंगे। ये देखिए, ये है मिक्की माउस। छोटे-छोटे बच्चों को ये बहुत पसंद होता है। तो इस तरीके का design आप बच्चों के जो रूम होता है उसके लिए आप गेट पर्दा बना सकते हैं या फिर टेबल क्लॉथ बना सकते हैं, बेडशीट बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा painting का प्रैक्टिकल फाइल। उम्मीद है आप सबको वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी होगी और यूजफुल भी लगा होगा। सो प्लीज़ यदि अभी तक आप लाइक नहीं किए हैं तो अब तो लाइक कर दीजिए, और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर हमें सपोर्ट कीजिए, ताकि इसी प्रकार के वीडियो हम आगे डालते रहें। फ्रेंड्स, यदि आप painting सीखना चाहते हैं या एम्ब्रॉयडरी design सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल पे हर प्रकार का painting design और कढ़ाई design सिखाया जाता है। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नए design के साथ। तब तक आप हमारे वीडियोज़ को देखते रहिए और प्रैक्टिस करते रहिए। Thanks for watching, bye.